हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे बोकारो और दुमका के बीच में जो अगला टी ट्वेंटी का मैच होगा। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। बोकारो के team ने नौ मैचेस अभी तक इस सीरीज के खेल चुका है और दुमका के team ने भी दोस्तों अभी तक इस टूर्नामेंट के नौ मैचेस खेल चुके हैं। मैं आपको बताऊंगा कि इस सीरीज के खेले गए मैचेस में कौन से प्लेयर ने पूरे टूर्नामेंट के अंदर ओपन करा है, कौन से प्लेयर दोस्तों फर्स्ट राउंड पे खेल रहे हैं, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर, साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर कंप्लीट चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे और किसे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए आप ले सकते हो। तो दोस्तों इसके मदद से, इस सारे इन्फॉर्मेशन की मदद से दोस्तों आप इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के अंदर team बना पाएंगे। तो एक बार इस वीडियो को अंत तक ज़रूर वॉच करना, बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट ज़रूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का आपको इसी प्रकार वीडियो मिलता रहेगा दोस्तों, इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। दोस्तों अगर आपको हमारे स्टैट्स पसंद आता है, हमारे बताया गया दोस्तों अगर स्टैट्स आपको समझ में आता है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, तो लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करना। और सबसे ज़रूरी बात है कि हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। दोस्तों बहुत सारे मेंबर ने ज्वाइन कर लिया है और आपकी हेल्प करने के लिए बनाया गया है ताकि इस मैच से रिलेटेड अगर कोई भी जानकारी आता है लाइनअप के बाद तो मैं वो चीज़ अपडेट कर पाऊँ इस ग्रुप में। तो एक बार ज़रूर ज्वाइन कर लेना। इसको जैसे ही क्लिक करेंगे आपको ज्वाइन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप ज्वाइन पे क्लिक कर देना है आपको। तो दोस्तों इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और कमेंट जहाँ करते हैं ना पहला कमेंट में भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। चलिए अब स्टैट्स की ओर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों ये जो मैच है ना J S C international stadium Ranchi में ये मुकाबला होगा। दोपहर एक बजे ये मुकाबला देखने को मिलेगा दोस्तों। और पिच कंडीशन की बात करते हैं तो आपको डेढ़ सौ के आसपास एक एवरेज स्कोर देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखना, विकेट्स भी काफ़ी ज़्यादा गिरते हैं इस ग्राउंड पे। देखो बोकारो के team और दुमका के team मतलब जिस प्रकार अभी तक खेला है, मतलब आपको वन साइडेड गेम देखने को बहुत ज़्यादा चांस है कि देखने को मिलेगा। बोकारो के team आज, आज की मैच जीत सकते हैं। रीज़न जो है यहाँ पे जो स्टैट्स जो है रिकॉर्ड जिस प्रकार देखोगे, बोकारो ब्लास्टर जो कि नौ मैच खेले हैं जिसमें से सात मैच जीता है और दो मैच लॉस करते हुए आए हैं। लेकिन वही अगर आप दुमका के team की बात करोगे ना तो दुमका के team की तरफ से नौ मैचेस खेला, यहाँ पे तीन मैचेस में जीता और छः मैच लॉस करते हुए आए हैं। आप कह सकते हैं कि बोकारो के team मजबूत रहेंगी। विशाल सिंह जो कि team के कैप्टन है, राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे, ओपनर बल्लेबाज है दोस्तों।
पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए एक रन बनाया था, फिर नौ रन, फिर अट्ठाईस रन बनाए, इसमें कोई विकेट नहीं मिले, फिर अट्ठारह रन, फिर यहाँ पे थर्टी सेवन रन, फिर यहाँ पे forty seven run, fifty five run plus एक विकेट, फिर सेवेंटी फाइव रन प्लस एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर चार रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो ओपन भी कर रहे हैं, चार ओवर लगभग गेंदबाजी भी कर रहे हैं और पूरे टूर्नामेंट के अंदर 274 रन बना के दो विकेट निकाल चुके हैं। ये प्लेयर बहुत मजबूत है दोस्तों, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए विशाल सिंह को ट्राई कर सकते हो आप, आपके लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा दोस्तों। बाकी सत्या सेतु की बात करेंगे, राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे, team के ओपनर बल्लेबाज है। पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए 26 रन, फिर 80 रन, 37 रन, 36 रन, 11, 21, तिरसठ, 24 और लास्ट मैच के अंदर हालांकि थोड़ा जल्दी आउट रहा था, लेकिन ये भी खिलाड़ी आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। और पूरे सीरीज के अंदर अगर अभी तक देखोगे तो 203 रन, 302 रन बना चुके हैं दोस्तों, जो कि पूरे टूर्नामेंट के अंदर देखोगे तो बहुत अढ़ी, बहुत ज़्यादा बहुत बढ़िया स्कोर रहा है दोस्तों, ठीक है। इन्हें अपने team के अंदर ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना हो। भानु आनंद की बात करेंगे, विकेट कीपिंग में नजर आने वाले हैं, राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे। पहले मैच के अंदर चार नंबर पे खेलते हुए सत्रह रन स्कोर करा है, फिर दो रन, फिर ग्यारह, सत्ताईस, सात, इक्कीस, छत्तीस, बीस और लास्ट मैच के अंदर एक रन बनाए हैं। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो 142 रन बनाया है। प्रतीक भगत सेकेंड डाउन पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर तेरह रन, फिर यहाँ पे पंद्रह रन, फिर यहाँ पे एक, पाँच रन, छः रन, जीरो, तीन, पूरे टूर्नामेंट के अंदर 42 रन स्कोर कराया। आदित्य सिंह फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर 25 रन प्लस एक विकेट, फिर ग्यारह रन इसमें विकेट नहीं मिला, फिर यहाँ पे तेरह रन, फिर बारह रन, फिर सोलह रन, फिर सात रन, एक विकेट, फिर यहाँ पे सत्रह रन। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो 101 रन बना के दो विकेट निकाल चुके हैं। सचिन तिवारी जो कि राइट हैंड बैटिंग करेंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर तेईस रन, फिर यहाँ पे दस रन, फिर चार रन, फिर दो रन, फिर सोलह और लास्ट मैच के अंदर अट्ठारह रन स्कोर करा है। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो सेवेंटी थ्री रन स्कोर करा है। पंकज यादव लेग ब्रेक है पहले मैच के अंदर, इनको विकेट नहीं मिला था, अट्ठारह रन खर्च किए थे पूरी चार ओवर की गेंदबाजी में। फिर बीस रन खर्च करते हुए तीन विकेट निकाले हैं, फिर दोस्तों बीस रन खर्च करते हुए तीन विकेट, फिर तीन रन प्लस दो विकेट, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा दोस्तों, और फिर तीन विकेट और लास्ट मैच के अंदर दो रन प्लस दो विकेट निकाले हैं। तो गेंदबाजी देखोगे ना तो बहुत मजबूत रहा है, चार ओवर कंप्लीट गेंदबाजी करते हैं, तो इन्हें अपने team के अंदर ज़रूर ट्राई करना। अर्पित यादव पहले मैच के अंदर तीन विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर एक विकेट, एक विकेट, फिर सात रन प्लस एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा, लास्ट के तीनों मैच के अंदर फ्लॉप रहे हैं। विकास सिंह पहले मैच के अंदर दो विकेट, फिर सात रन प्लस एक विकेट, फिर तीन विकेट, फिर चार रन प्लस पंद्रह रन प्लस चार विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर एक विकेट और लास्ट के दोनों मैच के अंदर कोई विकेट नहीं मिला। बाईस रन बना के दस विकेट पूरे टूर्नामेंट के अंदर निकाले हैं। सौरभ शेखर पहले मैच के अंदर दो विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर तीन विकेट, दो विकेट, फिर तीन रन प्लस एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर फ्लॉप रहा है। ओवरऑल इनका रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है और आपको कंफर्म चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। इन्हें ज़रूर से ज़रूर आप ट्राई करना दोस्तों। अरियमन लाला पहले मैंने स्टार्टिंग के चार मैच के अंदर फ्लॉप रहे थे और लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले हैं।
हर्षदेव की बात करेंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर फ्लॉप, फिर एक विकेट, फिर चौदह रन प्लस एक विकेट। मनीष तिवारी यहाँ पे पहले मैच के अंदर एक रन को विकेट नहीं मिला, फिर यहाँ पे पंद्रह रन प्लस दो विकेट निकाले हैं। दो ही मैच खेला है दोस्तों और रिकॉर्ड आप देख सकते हैं बढ़िया है। बाकी अनुज ये चार ओवर गेंदबाजी करा था, इकचालीस रन खर्च किए थे और एक विकेट निकाले हैं दोस्तों। और सुनील का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, फोर्थ रन पे खेलते हुए दोस्तों चार रन पे आउट रहा था। और ऋषि रॉय ये बैटिंग से भी फ्लॉप रहते, बॉलिंग से भी कोई विकेट नहीं मिला, इनको ड्रॉप करना है इस मैच के अंदर। तो ये बोकारो का रिकॉर्ड है दोस्तों जो आप देख रहे हो, ऑलमोस्ट सेम आपको बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे आपको ग्रैंड लीग और यहाँ पे स्मॉल लीग के बेसिस पे प्लेयर्स को अपने team के अंदर ट्राई कर लेना है। दुमका की team की बात करेंगे तो यहाँ पे अतुल सरवार खेलते हुए नजर आएंगे जो team के कैप्टन है। लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे, थर्ड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर अट्ठारह रन प्लस पाँच विकेट, फिर फ्लॉप रहा था लगातार मैच में, फिर ग्यारह रन प्लस एक विकेट, फिर फ्लॉप रहे थे, फिर ग्यारह रन प्लस दो wicket, fifty four run plus दो विकेट, फिर तीन रन प्लस एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर बारह रन स्कोर करा था, कोई विकेट नहीं निकाल पाए थे। ओवरऑल अगर आप देखोगे एक सौ सत्रह रन स्कोर करते हुए ग्यारह विकेट निकाल चुके हैं। तो ये कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट है। कुमार की बात करेंगे, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, विकेट कीपिंग में नजर आएंगे। ओपन करते हुए पहले मैच के अंदर 46 रन, फिर सत्रह रन, फिर यहाँ पे एक रन, 59 रन, 65, 48, 44 और लास्ट मैच के अंदर 66 रन स्कोर करा है। team के ओपनर बल्लेबाज है, पूरे सीरीज के अंदर तीन सौ छियालीस रन बना चुके हैं। इन्हें भी अपने team के अंदर ट्राई करना है। शरणदीप सिंह दोस्तों पहले मैच के अंदर जीरो रन, फिर यहाँ पे बारह रन, फिर यहाँ पे सड़सठ रन, फिर यहाँ पे सात रन, फिर ग्यारह, पैंतीस, चालीस, बावन और लास्ट मैच के अंदर तिहत्तर रन स्कोर करा है। शरणदीप सिंह का भी रिकॉर्ड देखोगे तो बहुत बढ़िया रहा है पूरे टूर्नामेंट के अंदर और लास्ट मैच के अंदर इनका हाई इनका हाईएस्ट स्कोर रहा है सेवेंटी थ्री। अनुज की बात करेंगे दोस्तों, अनुज भरद्वाज सेकंड राउंड पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर तेईस रन, दूसरे मैच के अंदर एक रन। अंकित कुमार चार रन, इकचालीस रन, नौ रन, चार रन, उनतीस रन, ग्यारह, सोलह, पूरे सीरीज के अंदर एक सौ चौदह रन स्कोर करा है, इनको ड्रॉप करना। रोहित कुमार पहले मैच के अंदर फ्लॉप, दूसरे मैच के अंदर फ्लॉप रहा है, इनको ड्रॉप करेंगे। मनीषी की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर एक रन एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर चार विकेट निकाले हैं। गेंदबाजी देखोगे तो ये भी कंफर्म आपको चार ओवर तक करते हुए दिखेंगे, मेन गेंदबाज है और एज ए बॉलर इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। शुभम सिंह की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर चार रन प्लस एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर यहाँ पे फ्लॉप रहा था, फिर दो रन प्लस एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर तीन विकेट, फिर फ्लॉप रहा है और लास्ट के दोनों मैच के अंदर इनको विकेट निकाले दोस्तों। इनको भी एज ए बॉलर इनको जरूर सेलेक्ट करना, जो गेंदबाजी कंप्लीट चार ओवर तक करते हुए दिखेंगे। विनायक विक्रम जो कि पहले मैच के अंदर एक विकेट फिर फ्लॉप रहा था लगातार मैच के अंदर, फिर यहाँ पे दो विकेट, तीन विकेट, फिर फ्लॉप रहे हैं। गेंदबाजी ये भी करते हैं। बाकी नित्यानंद कश्यप की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था। विकास का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं, इनको ड्रॉप करना दोस्तों।
बाकी उमर मलिक की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर दो विकेट, फिर दो विकेट, फिर एक विकेट, तीन विकेट, फिर फ्लॉप रहा लगातार मैच में और लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले हैं। कंप्लीट चार ओवर तक गेंदबाजी करते हैं दोस्तों, एज ए बॉलर इनको ज़रूर सेलेक्ट करना, जो गेंदबाजी कंफर्म चार ओवर तक करते हुए दिखेंगे। अभय सिंह पहले मैच के अंदर पंद्रह रन, फिर तीन रन, फिर एक रन। देखो अभी तक मात्र चालीस रन स्कोर करते हुए तीन विकेट, दो विकेट निकाले हैं, ठीक है। बॉलिंग एक ही मैच करा, एक ही मैच के अंदर करा था जहाँ पे दो विकेट निकाले थे। राहुल कुमार का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं, अमित कुमार यादव भी एक ही मैचेस खेला, इनको ड्रॉप करना। आयुष कुमार तीन मैच खेला है, तीनों मैच के अंदर अभी तक विकेट नहीं मिला है और विनायक का भी रिकॉर्ड कुछ खास नहीं, इनको ड्रॉप करना। तो दोस्तों ये रिकॉर्ड है दुमका और बोकारो का, जो अभी तक इस सीरीज के दोनों team ने नौ नौ मैचेस खेला था। सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर मैंने आपको दिखाया है। अब आपको इसमें से जो भी बेटर लग रहा है दोस्तों, ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के बेसिस पे आपको प्लेयर्स को अपने team के अंदर ट्राई करना है। हालांकि मैंने आपके लिए एक team बना के रखा है सारे प्लेयर्स को देखते हुए, लेकिन मैं आपको हमेशा ये कहूँगा दोस्तों कि किसी के भी team आपको सेम कॉपी नहीं करना है। मेरे team से आप आठ से लेकर नौ खिलाड़ियों को सेम रख सकते हो, लेकिन एक से दो खिलाड़ियों को ज़रूर से ज़रूर चेंज करना। चलिए अब team की ओर आगे बढ़ेंगे। शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से। तो दोस्तों यहाँ पे कुशागरा बेस्ट रहेगा और एश सिंह को ट्राई करेंगे, जो team के आपको टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। इन दोनों का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। बी बी आनंद जो है दोस्तों, अगर आप चाहें तो इनके साथ भी जा सकते हो, लेकिन मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ, थोड़ा लेट बल्लेबाजी करते हैं। बैटिंग में देखोगे दोस्तों तो तीन बैट्समैन ए सेतु बेस्ट रहेंगे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी। भी सिंह का भी रिकॉर्ड बहुत शानदार है दोस्तों, और ए सिंह सरवार को ट्राई करेंगे आपको कैप्टनसी के लिए भी मैंने बेस्ट बताया था। तो इन तीनों को तो ट्राई करना ही है। ए कुमार को अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं दोस्तों, इनका भी रिकॉर्ड जीएल के लिए एक अच्छा ऑप्शन रहेगा आपके लिए। बाकी ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे दोस्तों तो मैंने यहाँ पे भी सिंह को ट्राई कर रखा है, जो कि बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे। ए सिंह लास्ट के कुछ मैचेस नहीं खेला, इस वजह से ड्रॉप करेंगे दोस्तों। रोहित कुमार ने भी दोस्तों यहाँ पे दो मैचेस खेला, दोनों मैच के अंदर फ्लॉप रहा था। ए सिंह ये भी जीएल के लिए एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, अगर आप चाहें तो इनको भी ट्राई कर सकते हैं। बॉलिंग में देखेंगे तो पांच बॉलर्स को मैंने ले रखा है, जिसमें से मनीषी team के कंप्लीट चार ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। पी यादव भी team के मेन गेंदबाज है दोस्तों। एस शेखर देखो लास्ट के कुछ मैचेस में नहीं खेला, अगर ये खेलते हैं ना तो कंप्लीट चार ओवर गेंदबाजी करते हुए आपको दिखेंगे। विक्रम को मैं ट्राई करूंगा, एस सिंह और यहाँ पे यू मलिक, जो कि रिकॉर्ड देखोगे पूरे टूर्नामेंट के अंदर काफ़ी बढ़िया विकेट निकाले हैं। अब रहा कैप्टनसी की बात, तो दोस्तों कैप्टनसी के लिए मैं एस सिंह सरवार को मैंने पहले कहा था कि ट्राई करेंगे, वाइस कैप्टनसी के लिए भी सिंह सबसे बेस्ट रहने वाला है। तो ये दोस्तों मेरे साइड से team है, इसमें आपको एक दो खिलाड़ी चेंज ज़रूर करना है दोस्तों वीडियो की मदद से। I hope आपको रिकॉर्ड आपको पसंद आया होगा दोस्तों, वीडियो से ज़रूर हेल्प मिला होगा तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि आने वाले दोस्तों टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का जैसे वीडियो अपलोड होता है आपके पास तो सीधे नोटिफिकेशन मिलेगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा।